Press the bell icon of the Epaathshaala channel and never miss another update.
So guys welcome back your class and this is your Vijay here. और आपको पता है चैप्टर फोर्थ हम पढ़ रहे थे इस्लाम धर्म के बारे में पूरी तरीके से कि उसका राइज कैसे हुआ था, साथ में उसका एक्सपेंशन कैसे हो रहा है, वो हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे। ये वीडियो का दोस्तों तीसरा पार्ट है। इससे पहले हमने इस चैप्टर के डिटेल्ड हिस्से को काफ़ी हद तक वीडियो के पहले और दूसरे पार्ट में ख़त्म करने की कोशिश करी थी। अब आप इस्लाम धर्म के थोड़ा सा और आगे जाएंगे और आप समझेंगे इस्लाम धर्म की और जड़ें जो थी कैसे दूसरे प्लेसेस पे फैलने की कोशिश हुई थी। दोस्तों आपने इससे पहले पढ़ा था कि कैसे जो उमैयाद वंश था उसने कैसे मक्का के अंदर से, क्योंकि मक्का के अंदर ही कुरैशी कबीले रहते थे और यहाँ पे इन लोगों ने मक्का से निकलने के बाद फाइनली सीरिया के आसपास का जो इलाका था वहाँ के इलाकों को भी कब्जाने की कोशिश कर ली थी। एक्चुअली जो उमैयाद वंश था वो सीरिया के गवर्नर के द्वारा ही इस्टेब्लिश किया गया था और उनका मानना ये था कि जो मक्का के अंदर से उथमान जो थे वो कुरैशी कबीले से बिलोंग करते थे और कहीं ना कहीं बाद में सीरिया के गवर्नर जो, जो हमारे उमैयाद खलीफा खिलाफत जिन्होंने बनाया था उस खिलाफत के हेड जो मुवैया हैं उन्होंने समझा कि अब हमें सत्ता को चलाने का मौका मिलना चाहिए। तो आप देख सकते हैं उन्होंने 661 से 750 का टाइम पीरियड, ये पूरा वो इलाका है जहां तक उन लोगों ने अपने आ, मैं बोल सकता हूँ इलाके को एक्सपेंड करने की कोशिश करी होगी। उस टाइम पे, जिस टाइम पे उमैयाद जो था वंश आया था या उमैयाद खिलाफत जो आया था, उसने पूरी तरीके से दमिश्क एक जगह है, आप ये जगह देख सकते हैं, यहाँ पर अपनी कैपिटल बनाई थी। अब दोस्तों ये पूरी तरीके से सीरिया के अंदर रहते हैं क्योंकि सीरिया के ही उस समय पे गवर्नर थे ये, और इन्होंने ही कैसे अली को मरवाया था और मरवाने के बाद कहा जाता है कि उमैयाद खिलाफत जो है उसकी स्थापना हुई थी। उमैयाद वंश बोल लीजिए या उमैयाद खिलाफत जो है उसकी स्थापना हुई थी। अब दोस्तों क्योंकि ये मक्का के अंदर युद्ध जीते थे तो इनकी पूरी कोशिश थी कि मदीना के अंदर भी, जहाँ पे पैगंबर मोहम्मद थे जिन्होंने पूरी तरीके से मैसेज को फैलाने की कोशिश करी थी, तो मदीना के अंदर भी उमैयाद खिलाफत की कम्युनिटी के जो लोग थे वो चाहते थे कि पूरी तरीके से उनका कंट्रोल जो है, पॉलिटिकल कंट्रोल, वो मदीना के अंदर भी हो जाए, जो फाइनली उन्होंने धीरे धीरे करके कर भी लिया था, है ना। और आपको शुरुआत से ही पता है कि पैगंबर मोहम्मद ने, पैगंबर मोहम्मद ने जो हमारे पैगंबर मोहम्मद जो थे उन्होंने ये बताया था कि कैसे उमा कम्युनिटी होगी जो इस्लाम धर्म को बढ़ाने की कोशिश करेगी, है ना। तो उमा कम्युनिटी ही इस्लाम धर्म को बढ़ा रही है, लेकिन बस ये लोग उसे कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। कौन लोग? उमैयाद खिलाफत के लोग। तो उसका सबसे पहला हेड कौन बना था वो आपको पता है, मुवैया करके जिनका नाम था, वो सबसे पहले हेड बने थे। और उन्होंने कोशिश करा कि भाई उमी, उमा कम्युनिटी जो है, जो इस्लाम धर्म को बढ़ाने की कोशिश करती है, उसके अंदर कुछ क्यों ना पॉलिटिकल बदलाव किए जाए, है ना। तो इसके लिए यहाँ पे अब थोड़ा सा हम और डीपली जाएंगे और हम जानने की कोशिश करें कि उसने क्या-क्या बदलाव करे। सबसे पहले मुवैया जो है, जो खिलाफत कम्युनिटी, खिलाफत, उमैयाद खिलाफत के सबसे बड़े हेड हैं, उन्होंने हायरार्की सिस्टम को सबसे पहले अप्लाई करा। हायरार्की सिस्टम क्या है दोस्तों, जो आज तक कभी हुआ ही नहीं था। पैगंबर मोहम्मद की डेथ के बाद चार खलीफा आए थे और कभी उन्होंने ये कोशिश नहीं करी कि मेरे बनने के बाद मेरा बेटा ही हेड बने, लेकिन इन लोगों ने पूरी तरीके से उमैयाद जो है खलीफत जो लोग थे, इन लोगों ने पूरी तरीके से हायरार्की सिस्टम को लेके आने की कोशिश करी। और साथ में इन लोगों ने कुछ प्रमुख मुसलमानों को, मतलब जो उनके टाइम पीरियड पे सबसे बड़े हेड रहते होंगे खलीफाओं में, उन सभी को ये बताने की कोशिश करी कि मेरे मरने के बाद हायरार्की सिस्टम होगा और फाइनली मेरे बच्चों को ही मेरे पोस्ट का वारिस समझा जाएगा। तो कुछ मुसलमानों को लेकर ये पूरी तरीके से लागू कर दिया गया और इसकी वजह से मैं आपको सिंपल शब्दों में बता सकता हूँ कि उमैयाद वंश ने लगभग 90 साल तक राज किया था। इस चक्कर की वजह से ही उमैयाद वंश ने 90 साल तक राज करा। तो आप ये देख सकते हैं कि कहानी इस्लाम धर्म की कहाँ से स्टार्ट हुई थी, मक्का और मदीना से, फिर बाद में वो सीरिया तक पहुँच गई और फिर अरब का हिस्सा ही रहा। फिर ये उमैयाद कम्युनिटी के लोग कैसे दूसरे हिस्से पे जाएंगे और जहाँ पे इस्लाम धर्म को बढ़ाने की कोशिश करेंगे, है ना। अब सबसे बुरी बात जो इन्होंने करी थी उमैयाद वंश के मुवैया सबसे बड़े हेड ने, उन्होंने ये करा कि जहाँ पे बाइजेंटाइन साम्राज्य था, वो साम्राज्य कभी इराक के लोगों के द्वारा या जिन्होंने सबसे पहले जो हमारे आ, मैं बोल सकता हूँ खलीफा थे, उन्होंने कभी बाइजेंटाइन साम्राज्य के ऊपर कब्जा कर लिया था और कब्जा करने के बाद वहाँ से टैक्स वसूला करते थे। लेकिन दोस्तों इन्होंने क्या करा, इन्होंने अपने टाइम पीरियड पे, उमैयाद वंश ने अपने टाइम पीरियड पे क्रिश्चियन जो सलाहकार होते हैं, क्रिश्चियन एडवाइजरी, उन लोगों को रख दिया। साथ में इन लोगों ने ज़ोरोएस्ट्रिज्म जो लोग थे उनको अपने नौकरशाहियों के अंदर डाल दिया। तो मतलब आप देख सकते हैं कि कैसे इनके टाइम पीरियड पे कल्चर जो था वो कहीं ना कहीं मिसमैच होने लग गया, मतलब मिक्स होने लग गया। क्योंकि आपको पता है कि ज़ोरोएस्ट्रियन साम्राज्य जो है वो सीरिया के अंदर रहता था और साथ में जो ईसाई कल्चर लोग थे वो आपके क्या कहते हैं बाइजेंटाइन साम्राज्य के अंदर रहता था, है ना, इराक मतलब आपके इटली के आसपास का इलाका। और उमैयाद वंश ने क्या करा? उमैयाद वंश ने पूरी तरीके से इन लोगों को भी अपने आ, मतलब मैं कह सकता हूँ कि वंशजों के अंदर या अपने जो बड़े बड़े ऑफिसर वाली पोस्ट होती है, ब्यूरोक्रेट्स वाली पोस्ट होती है, उसके अंदर इनको बनाए रखा। मतलब इन लोगों ने एडवाइजरी के बेस पे ये नहीं देखा कि हमें दूसरे धर्म के लोगों को लाना चाहिए नहीं, पर ये लेके आए। लेकिन इनकी अच्छी बात उमैयाद वंश की ये ही रही कि it was the Islam that provided the legitimacy to the rules. मतलब उन्होंने अपने शासन के अंदर इस्लाम धर्म को ही बनाए रखा। मतलब जैसे भी शासन वासन चलेगा लेकिन वो इस्लाम धर्म के अकॉर्डिंग ही चलेगा। एडवाइस देने के लिए कोई भी हो सकता है लेकिन इस्लाम धर्म के अकॉर्डिंग ही चलेगा। तो इस तरीके से उमैयाद राज्य जो है, उमैयाद वंश जो है दोस्तों, उन्होंने एक शक्तिशाली साम्राज्य बना दिया और पूरी तरीके से उन लोगों ने ये दिखाने की कोशिश करी कि उमैयाद वंश जो है वो पूरी तरीके से आ, मतलब in the Umayyad state the imperial power was not based on directly on Islam. अब अब क्योंकि जो उमैयाद कैटेगरी के लोग थे, जो जहाँ जहाँ तक इनका मैं कह सकता हूँ कंट्रोल था, वहाँ पर कहीं ना कहीं इस्लाम धर्म को मान्यता तो थी, लेकिन क्योंकि उमैयाद वंशों का पूरी तरीके से सीरिया के गवर्नर थे, तो वहाँ पर उमैयाद वंश पूरी तरीके से इस्लाम धर्म को मानता तो था, लेकिन यहाँ पर वो पूरी तरीके से मैं बोल सकता हूँ कि सीरिया के जो सैनिक हुआ करते थे, सीरिया के जो सोल्जर हुआ करते थे, उन्हीं के द्वारा ही कोई भी डिसीज़न लिया जाता था। क्यों? क्योंकि सीरिया से ये लोग बिलोंग करते थे। ईसाई सलाहकार तो थे, जरुस्टन जो लोग थे वो लिखने वाले लोग थे, लेकिन यहाँ पे पूरी तरीके से इस्लाम धर्म को सिर्फ और सिर्फ इसीलिए इम्पोर्टेंट दिया जा रहा था उस टाइम पीरियड पे कि अगर कोई इस्लाम धर्म के अगेंस्ट में जाएगा तो भाई पूरी तरीके से उसके आ, मतलब उसके विद्रोह को सरफस्ट कर दिया जाएगा, यानी कि उसके विद्रोह को कुचल दिया जाएगा। तो उमैयाद वंश ने सिस्टम को ऐसे बनाया कि कल्चर को मिक्स भी कर दिया और साथ में अपनी पॉलिटिकल कंट्रोल को मजबूत बनाने के लिए इस्लाम का सहारा लिया। सिंपल शब्दों में मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ। अब क्योंकि उमैयाद वंश इतने लंबे समय तक रहा तो उसमें से एक फेमस व्यक्ति हैं जिन्हें आप पूरी तरीके से बहुत आपकी किताब के अंदर है, जैसे आप अब्द अल मलिक के नाम से जानते हैं, उनका टाइम पीरियड भी इसके अंदर रहा था। कब? सोलह से लेकर 705 के बीच में। लगभग आप देख सकते हैं 20 साल का टाइम पीरियड जो है इन्होंने जिया और इन्होंने इस्लाम धर्म के अंदर पूरी तरीके से अरबी टच लाने की कोशिश करी, अरबी और इस्लामिक टच लाने की कोशिश करी। समझ रहे हैं? अरबी और इस्लामिक टच लाने की कोशिश इसलिए करी क्योंकि ये शासन के अंदर कुछ बदलाव चाहते थे। तो इन्होंने सबसे पहला बदलाव क्या करा? इन्होंने सबसे पहला बदलाव ये करा कि उन्होंने अपने शासन व्यवस्था के अंदर अरबी लैंग्वेज को कंपलसरी कर दिया।
इन्होंने कहा कि अरबी लैंग्वेज जो होगी वो हमारी लैंग्वेज जो है एडमिनिस्ट्रेटिव लैंग्वेज होगी, मतलब हर जगह लिखी लिखाई पढ़ाई के लिए हम अरबी लैंग्वेज का इस्तेमाल करेंगे, और जबकि हम इस्लामिक आइडेंटिफिकेशन के ऊपर पूरा फोकस रखेंगे, मतलब हम अरबी भाषा को अपने जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है उसमें जारी रखेंगे, जबकि हम इस्लामी सिक्के जो हैं वो जारी करेंगे। तो इस्लामिक सिक्के जो उन्होंने जारी करे, और इस्लामिक सिक्कों के अनुसार आपको पता है कि इस्लामिक सिक्कों के अंदर पूरी तरीके से पिक्चर्स नहीं होती हैं, तो उन्होंने इस्लामिक सिक्के पेश करे, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़। और खलीफा में फैल रहे सोने के दिनार और चांदी के दिरहम बाइजेंटाइन साम्राज्य और ईरानी जो सिक्के थे उन सिक्कों से काफ़ी हद तक मैच होते थे। क्यों? क्योंकि बाइजेंटाइन साम्राज्य की जितनी व्यवस्था थी वो इन्होंने अपना ली थी और ईरान कल्चर से जुड़ने की कोशिश कर रहे थे। तो इसलिए आप ये देखेंगे कि यहाँ पे पहले सिक्के दूसरे तरीके के होते थे, लेकिन बाद में जब इन्होंने अपने टाइम पीरियड पर ज़ोरोएस्ट्रियन लोगों को जोड़ा तो इन्होंने फिर इस तरीके के सिक्के बनाने की कोशिश करी। तो आप देख सकते हैं सोने के दिरहम यूज़ होते थे, तो आप इससे समझ सकते हैं कि भाई उस समय पे ये लोग कितने ज़्यादा पावरफुल रहते होंगे जो सोने के सिक्कों में व्यापार किया करते थे, है ना। तो इस तरीके से इनका टाइम पीरियड इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि इन्होंने अबू अब्द अल मलिक ने पूरी तरीके से एक जगह है जेरूसलम, वहाँ पे इन्होंने डॉम ऑफ द रॉक का निर्माण करा था। ये डॉम ऑफ द रॉक पूरी तरीके से अरब और इस्लामिक कल्चर को जोड़ने की कोशिश करता है, क्योंकि सीरिया लोग जो थे वो अरबी थे और इस्लाम धर्म जो था मक्का मदीना के अंदर फेमस था, तो इसीलिए इन दोनों ने दोनों कल्चर को जोड़ने की कोशिश करी थी। इस पिक्चर के थ्रू आप देख सकते हैं, आपकी बुक के अंदर दिखाने की कोशिश करी गई है कि एक गुम्बद है जिसको इस्लामिक पहचान दी गई है। ये पहला ऐसा नमूना है जो जेरूसलम के अंदर मुस्लिम संस्कृति को दिखाता है, अरब के अंदर मुस्लिम संस्कृति को दिखाता है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि मुस्लिम संस्कृति अरब के अंदर भी पहुँचनी चालू हो गई थी, है ना। तो इस तरीके से अब बात कर लेते हैं अब्बासी रेवोल्यूशन की। दोस्तों, क्योंकि 90 साल तक अगर उमैयाद वंश चला तो ऐसा तो नहीं है कि इन्होंने सबको फ़ायदा ही पहुंचाया होगा, किसी को नुकसान भी पहुंचाया होगा, किसी का दिल भी तोड़ा होगा, और साथ में सारी पॉलिसीज़ इन्होंने अपने वेलफेयर के हिसाब से ही नहीं करी होगी या जनता के वेलफेयर के हिसाब से नहीं करी होगी। कुछ ऐसे भी काम करे होंगे जिससे जनता जो है नाखुश रही होगी, है ना। इसीलिए अब्बासी रेवोल्यूशन होता है। उमैयाद वंश के 90 साल के बाद, उमैयाद खिलाफत के 90 साल के बाद अब्बासी क्रांति होती है। और जो समाज के अंदर जो पूरी तरीके से सीरिया या दमिश्क या जेरूसलम के अंदर या आसपास के जो उनके इलाके थे, जहाँ जहाँ तक उन्होंने उसको कैप्चर कर रखा था, उस सभी को ख़त्म करने के लिए यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ कि इन लोगों ने उमा कम्युनिटी के ऊपर कंट्रोल बनाने की कोशिश करी होगी। किन लोगों ने? उमैयाद वंश ने। इसीलिए अब्बासी रेवोल्यूशन होता है। दोस्तों, अब्बासी रेवोल्यूशन पेपर के अंदर बहुत ज़रूरी है, ज़रूर आता है। अब्बासी रेवोल्यूशन की शुरुआत जून नौ सत्रह सौ सैंतालीस में लगभग तीन साल तक चली थी और आप देख सकते हैं इसी टाइम पीरियड के बाद उमैयाद खिलाफत जो है ख़त्म हो गया था। यानी कि पैगंबर मोहम्मद के बाद चार खलीफा आए, चार खलीफा के बाद उमैयाद वंश आया और उमैयाद वंश के बाद अब आता है अब्बासी वंश, जिसे आप अब्बासी रेवोल्यूशन के नाम से जानते हैं। उस समय पे अब्बासी जो वंश था उसके सेना नायक अबू मुस्लिम जो है बहुत फेमस थे, जो आप देख सकते हैं जो इधर के इलाकों में थे। और अब ये पूरी तरीके से इनसे युद्ध लड़ेंगे। किन से युद्ध लड़ेंगे? उमैयाद खलीफा से युद्ध लड़ेंगे। क्यों युद्ध लड़ेंगे? कुछ कारण होगा और कारण सिंपल सा यही था कि उमा कम्युनिटी के अंदर पॉलिटिकल कंट्रोल बनाने की कोशिश करी जा रही थी। किसके द्वारा? उमैयाद खिलाफत के द्वारा या उमैयाद वंश के द्वारा, जिसकी वजह से उन्हें एक भारी, मैं कह सकता हूँ, हर्जाना झेलना पड़ा या एक भारी, मैं बोल सकता हूँ, नुकसान हुआ। उमैयाद वंशों को दावा एक पूरी तरीके से दावा एक वो है मूवमेंट चलाया गया और ये दावा किया गया कि भाई जो आ, क्या कहते हैं अब्बासी लोग हैं उनका हक है कि अब वो 1750 के बाद पूरी तरीके से उमैयाद कम्युनिटी हट के अब्बासी लोग जो हैं उस पॉलिटिकल कंट्रोल में आए। 1750 के बाद अब्बासी रेवोल्यूशन हुआ और अब्बासी रेवोल्यूशन में पूरी तरीके से अब्बासियों ने जो मक्का से ही बिलोंग करते थे, मक्का कहाँ पे, जहाँ पे सबसे पहले ये धर्म फैलने की कोशिश हुई थी, उन लोगों ने बोला कि अब्बासी जो लोग हैं वो पूरी तरीके से गलत काम करने वाले लोग हैं, जो बुराइयां करते हैं, मतलब जो उमैयाद शासन है अब्बासियों द्वारा उनकी बुराई करी गई और ये कहा गया कि वो ईवल की तरह काम करते हैं। वो ये बताते हैं कि कैसे उन लोगों ने जो पैगंबर मोहम्मद का एक बेसिक इस्लाम था उसको पूरी तरीके से फॉलो नहीं करा, उन्होंने अरबी और इस्लामिक धर्म के कल्चर को दोनों को मिक्स कर दिया, जिससे सही सच्चा जो इस्लाम था वो नहीं पनप पा रहा था। और अब्बासी रेवोल्यूशन हुआ ही सिर्फ इसीलिए कि वो कहने की कोशिश कर रहा था कि वो पैगंबर मोहम्मद के रियल इस्लाम को, जो पैगंबर मोहम्मद ने रियल इस्लाम बनाया था, उस इस्लाम को पूरी तरीके से ये दोबारा लेके आएंगे। तो अब्बासी रेवोल्यूशन होता है इसी वजह से। तो अब्बासी रेवोल्यूशन जो होता है दोस्तों, उसमें बहुत सारे लोगों का सपोर्ट मिलता है, जिसमें मक्का के अंदर ही अबू सलीम, अबू मुसलमान जिसे बोलते हैं, वो उस समय पे अब्बासियों का एक सेना नायक था, जिसने उमैयाद खिलाफत के सबसे लास्ट मारवान यानी कि सबसे लास्ट किंग को मैं बोल सकता हूँ, या सबसे लास्ट जो हम उस समय पे खिलाफत या खलीफा जो थे उनको मार दिया। तो आप ये देख सकते हैं मारवान ये व्यक्ति थे जिनको मार दिया गया था। और फाइनली यहाँ पर अबू मुसलमान जो थे सेना नायक थे, और यहाँ पे फिर अब्बासी रेवोल्यूशन के बाद यहाँ पे अब्बासी जो वंश है वो आ जाता है। अब्बासी वंशों का मानना ये था कि पैगंबर जो है उनके चाचा अब्बास के वंशों से ये बिलोंग करते हैं, और इसीलिए हकली, असली हकदार पैगम, असली हकदार जो है इस्लाम धर्म को बढ़ाने का या बनाने का वो अब्बासियों का है। क्यों? क्योंकि पैगंबर के चाचा अब्बास थे और ये अब्बासी लोग जो हैं वो उनके वंशज से आते हैं। सिंपल शब्दों में मैं यही आपको बताना चाहता हूँ। तो अब्बासी लोग जब आए, अब्बासी लोगों ने जब रूल करने की कोशिश करी तो उन्होंने पूरी तरीके से अरब लोगों की जो संस्कृति थी उसको ख़त्म करा और उन्होंने ईरान की संस्कृति को अपनाया। दोस्तों अब यहाँ पे अरब का कल्चर तो ख़त्म हो गया, अब ईरान का कल्चर आना चालू हो गया। ईरानी संस्कृति उन्हें बहुत अच्छी लगती थी और इससे आप देख सकते हैं कि ईरान के अंदर भी अब कैसे इस्लाम धर्म जो है वो बढ़ने की कोशिश करेगी, है ना। अब्बासी लोगों ने राजधानी भी बनाई थी, अब्बासी लोगों ने राजधानी को अलग बनाया। Their army and the bureaucracy was reorganised. अब क्योंकि उमैयाद खलीफा के जो लोग थे उनकी आर्मी और उनकी ब्यूरोक्रेसी अलग थी, उसमें ज़ोरोस्ट्रिज्म के लोग और क्रिश्चियनिटीज़ के लोग भरे हुए थे। लेकिन अब यहाँ पे इन लोगों ने इराक़ के अंदर और जहाँ जहाँ के इनका इलाका था वहाँ वहाँ के इलाकों के अंदर नई सेना और नौकरशाही जो है उसको दोबारा से रीऑर्गेनाइज करने की कोशिश करी। क्यों? क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि असली इस्लाम के अंदर दूसरी कैटेगरी के लोग आए। इसीलिए इन्होंने अपनी जो अब्बासी लोगों ने जो अपनी वो, वो थी क्या नाम है राजधानी, उसको ट्रांसफ़र कर दी। आप देखेंगे जेरूसलम के जस्ट थोड़ा सा ऊपर यहाँ पे राजधानी थी दमिश्क, लेकिन उन्होंने फाइनली अपनी राजधानी बगदाद कर दी थी। तो आप ये को, आपको ये ज़रूर याद रखना पड़ेगा कि इनका टाइम पीरियड 1750 से 1258 तक था और उन्होंने बगदाद के अंदर अपनी क्या कहते हैं राजधानी बनाई थी। तो उन्होंने भी पूरी तरीके से क्या करा, उन्होंने भी पूरी तरीके से इस्लाम धर्म को बढ़ाने की कोशिश करी, क्योंकि अब्बासी क्रांति हुई इसलिए थी।
अब उन्होंने अपनी नई जो सोल्जर है, नया एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है, नया ब्यूरोक्रेट सिस्टम है, उसको दोबारा से रिफर्ब करने की कोशिश करी, रीऑर्गेनाइज करने की कोशिश करी। और सबसे अच्छी बात इन लोगों की ये रही कि इन्होंने पूरी तरीके से जो उस टाइम पीरियड पे आ, मतलब the religion status and the function of the Khilafat was in strength under their rule. अब उस टाइम पीरियड पे जिस समय पे उमैयाद वंश ने या उमैयाद खिलाफत ने जो भी कुछ धार्मिक बदलाव करे थे या कुछ भी करा था, खलीफाओं के द्वारा जो भी काम किए गए थे, उसको उस टाइम पे और ज़्यादा मजबूत किया गया। इन्होंने जो भी इस्लामिक संस्था थी या जो भी स्कॉलर्स थे उस टाइम पीरियड पे, उनको मजबूत करा, उनको प्रोटेक्शन देने की कोशिश करी। मतलब इन्होंने ऐसा नहीं करा कि उनकी संस्कृति को नष्ट कर दिया पूरी तरीके से, है ना। इसीलिए इन लोगों ने उस टाइम पीरियड में बोल सकता हूँ कि they retain the centralise nature of the state. उन्होंने पूरी तरीके से जो राज्य के अंदर टैक्स लेने का सिस्टम था, राज्य के अंदर जो सुप्रीम होता है, स्टेट्स के अंदर जो सुप्रीम होता है, वही सारे फैसले लेगा, ये सारा स्टेटस उन लोगों ने बरकरार रखा था। इसमें इन लोगों ने कुछ बदलाव नहीं करे। इनकी अच्छी खास बात ये रही कि उमैयाद लोगों के द्वारा जो भी शानदार बहुत अच्छे जो भी आर्किटेक्चरल चीज़ें हुई थी या जो भी क्या कहते हैं कोर्ट के डिसीज़न से रिलेटेड बातें हुई थी, उन सबको इन्होंने उसी परंपरा के हिसाब से बनाए रखा, है ना। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट था। और ये आप देख सकते हैं कि अब्बासी क्रांति जो थी वो हुई थी ताकि पूरी तरीके से जो वो आपके आ, मतलब वंशज हैं या जो इस्लाम धर्म है वो बढ़ाया जा सके। तो इसके अंदर आपको ये जानने को नहीं मिला कि खिलाफत कम्युनिटी जो थी, अगर उमैयाद जो आए थे लोग, उनका पतन हो क्यों गया, मतलब वो ख़त्म क्यों हो गए, ये पता ही नहीं चला। और ख़त्म होने के बाद कैसे अब्बासी लोग आए वो आप समझ गए थे। अब्बासी लोगों ने 1750 से लेकर लगभग 1238 तक इन लोगों ने राज किया था, है ना। तो आप ये देख सकते हैं इतना लंबा राज करा इन लोगों ने, लगभग दो दशक कहते हैं, दो सेंचुरी कहते हैं लोग कि इतना इन लोगों ने राज किया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था, आप समझ गए होंगे। मिलते हैं अब नेक्स्ट पार्ट में।
तो लास्ट में दोस्तों, अगर आप वीडियो को देख रहे हैं और Epaathshaala चैनल के आप सब्सक्राइबर हैं या नए सब्सक्राइबर हैं, तो Epaathshaala की टीम से आप सभी को यही रिक्वेस्ट है कि आप इन सभी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कोशिश करें कि आप दूसरों को शेयर करवाने के लिए बोलें, क्योंकि आप जितना वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही हम और लोगों की मदद कर पाएंगे, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया जब भी बढ़ेगा इंडिया। तो वीडियो के लास्ट में वीडियो को एंड तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।